इस छोटी सी वीडियो में मैं आपको Smart Contract के बारे में वो हर बात बताने वाला हूँ जो यूजुअली एक डेवलपर या किसी टेक्निकल पर्सन को पता होना चाहिए। तो चलिए एक एग्जांपल के साथ हम Smart Contract को समझने की कोशिश करते हैं। इमेजिन करिए आप किसी थिएटर में मूवी देख रहे हैं, लेकिन तभी आपको कुछ खाने का मन करता है और फिर उस कॉम्प्लेक्स के एक vending machine के पास आते हैं जिसमें खाने पीने की बहुत सी चीज़ें रखी हुई हैं, लेकिन उसमें से आप सिर्फ एक ट्वेंटी रुपीज़ वाला चिप्स का पैकेट और एक ट्वेंटी रुपीज़ वाला कोल्ड ड्रिंक ही लेना चाहते हैं। अब जैसा कि आपको पता है कि इस vending machine को हैंडल करने के लिए यहाँ कोई भी सेकंड पर्सन नहीं होगा, क्योंकि vending machine फुल्ली ऑटोमेटिक होती है, जिसका मतलब ये है कि आप किसी भी तरह से प्राइस के लिए बार्गेनिंग नहीं कर सकते हैं। तो आप उस vending machine में इन दो आइटम्स को सेलेक्ट कर लेते हैं और फिफ्टी रुपीज़ का नोट आप उस मशीन में फीड कर देते हैं। अब जैसे कि आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मशीन आपको टेन रुपीज़ का चेंज रिटर्न कर देगा और vending machine में अगर फोर्टी रुपीज़ से कम दिए जाते हैं तो मशीन आपको कोई भी आइटम डिस्पैच नहीं करेगा। तो एक Smart Contract भी कुछ इसी तरह से काम करता है, जिससे आप अपने मनपसंद टास्क तभी करा पाते हैं जब आप उस टास्क के लिए एक फिक्स्ड किए गए प्राइस को पे करते हैं और Smart Contract और आपके बीच कोई भी सेकंड पर्सन नहीं होता है। तो चलिए इसे और भी डिटेल में समझते हैं। Smart contracts basically computer programs होते हैं जिन्हें खासकर blockchain पर डिप्लॉय करने के लिए क्रिएट किया जाता है। इन्हें सेल्फ एग्जीक्यूटिंग कोड या प्रोग्राम भी कहते हैं, क्योंकि ये प्रोग्राम्स डिप्लॉयमेंट के बाद तभी रन करते हैं जब ये प्री डिफाइंड कंडीशन को मेट करते हैं। जैसे कि vending machine, जिसमें बहुत सारे फीचर और सर्विसेज होने पर भी वो तब तक हमारे किसी काम की नहीं होती है जब तक उसमें टोकन्स या कॉइन्स को ना डाला जाए। लेकिन जैसे ही हम उसमें कॉइन्स या टोकन्स को फीड करते हैं, हम अपनी मनपसंद चाहिए आइटम्स को परचेज कर सकते हैं बिना किसी सेकंड पर्सन के इंटरवेंशन के। ऐसे ही Smart Contract में हम बहुत सारी सर्विसेज क्रिएट करके उन्हें रन करने के लिए कंडीशंस को डिफाइन कर सकते हैं ताकि उन सर्विसेज को मिसयूज से बचाया जा सके। एग्जाम्पल के लिए हम ऐसे Smart Contract क्रिएट कर सकते हैं जो लोगों से डोनेशन कलेक्ट करे और ऐसे कॉज पे ही फंड को स्पेंड करे जिसे डोनेशन देने वाले ने ही चूज़ किया हो। अगर आप cryptocurrency और blockchain की थोड़ी बहुत जानकारी रखते हैं तो आपको लग सकता है कि Smart Contract की हिस्ट्री शायद Ethereum से ही स्टार्ट होती है, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। Ethereum के बाद का Smart Contract केवल इसके मॉडर्न हिस्ट्री को ही बताता है, जबकि इसकी कहानी और भी पुरानी है। Smart Contract इस वर्ड को पहली बार यूज़ किया गया था आज से पच्चीस साल पहले एक कंप्यूटर साइंटिस्ट द्वारा, जिनका नाम था निक ज़ैबो, जैसा कि इस ब्लॉग में देखा जा सकता है। इस ब्लॉग में उन्होंने Smart Contract को काफ़ी डिटेल में डिस्क्राइब किया है। साथ ही उन्होंने इसके पॉसिबल एप्लीकेशंस, सिक्योरिटी थ्रेट और कई तरह के टेक्निकल कॉन्सेप्ट्स के बारे में भी बात किया है। निक ज़ैबो द्वारा एक्सप्लेन किए गए इस कॉन्सेप्ट के बेस पे ही आज के मॉडर्न Smart Contract को डेवलप किया जाता है और एक फुल्ली फंक्शनल Smart Contract को blockchain पर डिप्लॉय करने की फैसिलिटी सबसे पहले Ethereum पर प्रोवाइड की गई थी। हालांकि blockchain पर किसी स्क्रिप्ट को रन करने की फैसिलिटी तभी आ गई थी जब दो हज़ार नौ में बिटकॉइन आया था, लेकिन बिटकॉइन पे Smart Contract create करना इतना ईजी नहीं था कि लोग इसे अडॉप्ट कर पाते, क्योंकि बिटकॉइन पे Smart Contract create करने के लिए जिस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का यूज़ किया जाता है वो ट्यूरिंग कंप्लीट नहीं है। कुछ आसान शब्दों में कहें तो इस लैंग्वेज में if else, go to, while और फोर जैसे कमांड का यूज़ नहीं किया जा सकता है, जबकि ये कमांड आजकल के प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, जिसका मतलब ये है कि ऐसे Smart Contract में कुछ लिमिटेड फंक्शनलिटी ही डेवलप की जा सकती है। लेकिन इथीरियम का Smart Contract ट्यूरिंग कंप्लीट था, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा डेवलपर इसकी तरफ अट्रैक्ट होने लगे और इस फीचर ने इथीरियम को डिसेंट्रलाइज ऐप्स के लिए एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म बना दिया। पर एक सवाल है जिसका पूछा जाना बहुत ज़रूरी है, और वो ये है कि आखिरकार हमें Smart Contract की ज़रूरत क्यों पड़ी। आप vending machine का एग्जाम्पल याद करिए, जब चिप्स के पैकेट और कोल्ड ड्रिंक्स को परचेज़ किया गया था तो वहाँ कोई ऐसा पर्सन नहीं था जो आपको वो आइटम सेल करने की कोशिश कर रहा था। लेकिन इमेजिन करिए कि इस मशीन की जगह कोई इंसान होता तो, तो शायद वही होता जो महंगे थिएटर और शॉपिंग मॉल में होता है। उन आइटम्स की एक्चुअल प्राइस से कहीं ज़्यादा कीमत को वसूल किया जाता। कुछ इसी तरह के एक्सप्लोइटेशन को रोकने के लिए हमें कुछ ऐसे सिस्टम की ज़रूरत थी जो ओपन हो, सिक्योर हो और जिसे ऑटोमेट किया जा सके। इन सभी फीचर को ध्यान में रख करके ही Smart Contract जैसी चीज़ को डेवलप किया गया। पर Smart Contract के सिर्फ इतने ही फ़ायदे नहीं हैं, इसके और भी कई फ़ायदे हैं जिसके बारे में हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, मैं बताना चाहूँगा कि इस चैनल पर ऐसी बहुत सी वीडियोज़ हैं जिसे देखकर आप अपने blockchain नॉलेज को बढ़ा सकते हैं। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आपको ऐसी हाई इन्फॉर्मेशनल वीडियोस मिलती रहें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बारी है Smart Contract और इसके इंडस्ट्री के बारे में जानने की, और इसके लिए मैं आपको अपने पिछले वीडियो की एक छोटी सी क्लिप दिखाना चाहूँगा जिसमें मैंने इसे अच्छे से एक्सप्लेन किया है। एक वेबसाइट के माने तो इथीरियम पे 2021 के क्वार्टर वन में 23 लाख और 2022 के क्वार्टर वन में 14 लाख से भी ज़्यादा स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स को डिप्लॉय किया गया था, जो ये बताता है कि इथीरियम को प्लेटफॉर्म के तौर पे बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है और इंडस्ट्री का एक बहुत बड़ा पार्ट इस blockchain पे डिपेंडेंट है। अगर हम टीवीएल की बात करें तो इसकी सिर्फ फर्स्ट क्वार्टर की वैल्यू 89.5 बिलियन डॉलर रिकॉर्ड की गई है। हालांकि ये वैल्यू पिछले साल के फोर्थ क्वार्टर से 42% कम है। टीवीएल वो कुल एसेट्स होते हैं जो लोगों द्वारा किसी काम के लिए स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स पे डिपॉजिट किए जाते हैं। ऐसी बहुत सी बड़ी बड़ी कंपनी के नाम लिए जा सकते हैं जो इथीरियम से डायरेक्टली जुड़ी हुई है, जैसे कि ओपनसी जो कि एक बहुत बड़ा एनएफटी मार्केट प्लेस है, कॉइनबेस जो कि एक बहुत बड़ा क्रिप्टो एक्सचेंज है, कंसेंसस जो Ethereum based development apps provide करता है, लार्वा लैब्स, क्रिप्टो किटीज और इसके अलावा भी ऐसी बहुत सी कंपनीज हैं जो इथीरियम से डायरेक्टली या इनडायरेक्टली जुड़ी हुई हैं, चाहे वो गेम डेवलपमेंट के लिए हो या फिर मेटावर्स के लिए। हमने ये तो जान लिया कि कौन सी कंपनी क्या डेवलप कर रही है, पर ये Smart Contract एक्चुअली में दिखता कैसा है। अगर आप प्रोग्रामर हैं तो आपके लिए Smart Contract को समझना कोई मुश्किल काम नहीं होगा, क्योंकि एक Smart Contract बिल्कुल किसी सॉफ्टवेयर के कोड जैसा दिख सकता है। हालांकि कुछ बेसिक डिफरेंस ज़रूर होते हैं, क्योंकि ज़्यादातर सॉफ्टवेयर को डेवलप करने के लिए कुछ पॉपुलर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का यूज़ किया जाता है।
जैसे कि सी, सी प्लस प्लस, जावा या पाइथन। ठीक इसी तरह Smart Contract को डेवलप करने के लिए कुछ खास प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हैं, जैसे कि सॉलिडिटी और वाइपर। हालांकि इनके अलावा भी और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हैं जिसका यूज़ करके Smart Contract को डेवलप किया जा सकता है, लेकिन सॉलिडिटी और वाइपर ऐसे लैंग्वेज हैं जो बहुत पॉपुलर हैं और जिनका टारगेट है Ethereum blockchain. अगर आप छोटा सा पर्सनल या एक्सपेरिमेंटल टाइप का Smart Contract क्रिएट करना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन आईडीई रिमिक्स का यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप किसी कॉर्पोरेट गोल के लिए Smart Contract को क्रिएट करना चाहते हैं तो उसके लिए गनाश, ट्रफल और इन्फ्यूरा जैसे सर्विसेज का यूज़ करना होगा। गनाश एक सॉफ्टवेयर है जो आपको एक लोकल blockchain क्रिएट करने में हेल्प करता है, ताकि आप ट्रफल द्वारा कंपाइल किए गए Smart Contract को मेननेट पर डिप्लॉय करने से पहले टेस्ट कर सकें। तो चलिए अब जानते हैं Smart Contract के बेनिफिट के बारे में। पहले दो बेनिफिट हैं, एक्यूरेसी और स्पीड। जैसा कि हमें पता है, स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स बेसिकली किसी दूसरे सॉफ्टवेयर की तरह ही कुछ खास फंक्शन और डेटा के कलेक्शंस होते हैं जो एक स्पेसिफिक कंडीशन को सेटिस्फाई करने पर ही रन करते हैं। और क्योंकि कोई मैनुअल इंटरफेयर नहीं होता है, इसलिए टास्क को कंप्लीट करने की स्पीड और एक्यूरेसी काफ़ी ज़्यादा होती है। तीसरा और चौथा बेनिफिट है ट्रांसपेरेंसी और ट्रस्ट। क्योंकि Smart Contract को blockchain पर डिप्लॉय किया जाता है, इसलिए ट्रांजैक्शन लॉग्स सभी के लिए विजिबल होता है और इसे आसानी से वेरीफाई किया जा सकता है। हम ये आसानी से देख सकते हैं कि Smart Contract के साथ क्या-क्या ट्रांजैक्शन किए गए हैं, जिसके कारण ट्रांसपेरेंसी तो बढ़ती ही है, साथ में ट्रस्ट भी इंक्रीज हो जाता है। फिर है कॉस्ट रिडक्शन। स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स भी किसी दूसरे सॉफ्टवेयर की तरह ही स्केलेबल होते हैं, इसमें किसी भी मिडिल मैन की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, इसलिए कॉस्ट को रिड्यूस करना काफ़ी आसान होता है। उसके बाद है सिक्योरिटी। blockchain के ट्रांजैक्शन इंक्रिप्टेड होने के कारण इसे मैनिपुलेट कर पाना आसान नहीं होता है। तो ये थे Smart Contracts के कुछ बेनिफिट। अब बात कर लेते हैं Smart Contract के यूज़ के बारे में, यानी कि Smart Contract का यूज़ करके किस किस तरह की एप्लीकेशन क्रिएट की जा सकती है। Smart Contract का यूज़ डिजिटल आइडेंटिटी क्रिएट करने में किया जा सकता है। एज एन इंडियन हमें एक ऐसे डिजिटल सिडोनिमस आइडेंटिटी सिस्टम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है जो लोगों की प्राइवेसी को बनाए रखने में हेल्प कर सके। मैंने पिछले video में आरटीआई में प्राइवेसी ना होने के बारे में बात किया था। मुझे लगता है कि Smart Contract की हेल्प से क्रिएट किए गए एक खास तरह के आइडेंटिफिकेशन सिस्टम आरटीआई में मौजूद एक बहुत बड़ी कमी को दूर कर सकता है। स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स उन लोगों के लिए भी बहुत काम की चीज़ है जो जॉब करने के लिए कंट्री से बाहर जाते हैं। हमारे कंट्री के जीडीपी में थ्री परसेंट कंट्रीब्यूशन उन पैसों का है जो इंडिया से बाहर जॉब करने वाले लोग इंडिया में सेंड कर रहे हैं। ये अमाउंट 2021 के फाइनेंशियल ईयर में 87 बिलियन डॉलर था, जो 22 के फाइनेंशियल ईयर में बढ़कर 89 बिलियन डॉलर हो गया। पर ध्यान देने वाली बात यह है कि एक्चुअल अमाउंट 91 बिलियन डॉलर के पास रहा होगा, क्योंकि इसमें ट्रांजैक्शन फ़ी को कंसिडर नहीं किया गया है। इसके साथ एक बड़ी प्रॉब्लम यह है कि remittance रिसीव होने में two to three business days का वक्त लग जाता है और बीच में कोई बैंक हॉलीडे होने पर यह वक्त और भी बढ़ जाता है, जबकि Smart Contract से ट्रांजैक्शन करके उस टाइम गैप को रिड्यूस किया जा सकता है।
सर्कल, बिटपेसा और वायर जैसे स्टार्टअप कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स को ही सॉल्व करने में लगे हैं। Smart Contract का यूज़ प्रोडक्ट को डिस्पैच करने, अलग अलग चेक पॉइंट्स पर लेबलिंग करने और पेमेंट रिसीव करने में भी किया जा सकता है। इसके अलावा इंश्योरेंस सेक्टर में भी इसका एक अच्छा यूज किया जा सकता है, चाहे वो यूज़र रजिस्ट्रेशन का ऑटोमेशन करना हो या फिर क्लेम सेटलमेंट का ऑटोमेशन करना हो। Smart Contract एक बेहतर ऑप्शन साबित हो सकता है। नेशन वाइड और डेलोइट्स कुछ ऐसी ही कंपनीज हैं जो इस तरह की प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर रहे हैं। Smart Contract का इम्यूटेबिलिटी फीचर जहां इसे एक रिलायबल टेक्नोलॉजी बनाता है, वहीं इसके लिए प्रॉब्लम्स भी जनरेट करता है। इसे एक बार blockchain पर डिप्लॉय कर देने के बाद इसके कोड में कोई भी चेंजेस नहीं किए जा सकते हैं, जिसके वजह से कोड में एक छोटा सा बग भी बहुत बड़ा नुकसान कर सकता है। तो अगर आप सोच रहे हैं कि ऐसे प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व किया जाता है तो इसका भी एक तरीका है जिसके बारे में हम फिर कभी बात करेंगे। आई होप कि ये video आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अगर आपके पास कोई सजेशन या डाउट है तो उसे आप कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए मैं संदीप कुमार साइनिंग ऑफ।